आज हम बात करेंगे plugins के about or plugins में आज आपको completely live install करके दिखाऊंगा किस तरह से पने उनको manage करना है setup करना है अज हम बात करेंगे plugins के about और plugins में आज आपको completely live इंस्टॉल करके दिखाऊंगा किस तरह से अपने उनको मैनेज करना है और बेसिक समय आइडिया दूंगा आगे चलके इसके बारे में मजीड डिटेल से जब हम प्रोजेक्ट करेंगे तो आपको मजीड समझ आ जाएगी तो चले हम चलते हैं इसको मजीड लेर्न करने के देता हूं किस तरह से मैं इसको यूज करूँगा तो लट स्पोस मुझे एक पेज बनाना है और पेज के ऊपर मुझे रिजिस्ट्रेशन फॉर्म चाहिए रैट रिजिस्ट्रेशन फॉर्म अलेजसे मैं कोर्सिस के लिए इंडॉल्मेंट्स करना चाह रहा हूं तो उसके लिए मैं चाहूँगा कि मैं एक फॉर्म उपनी वेबसाइट के अंदर लगाऊं उस फॉर्म के उपर मैं उन लोगों से मतलब जो इन्पुट करने वाले हो नेम एड्रेस उनका जो है फोन नंबर और बहुत सारे डिटेल्स जो है वो मैं उनकी क्लेक्ट कर सको राइट तो इ मुझे वो फॉर्म सेट अप करना पड़े तो सबस्क्राइब हम क्या कर लेते हैं यहां पे एक पेज बना लेते हैं एड्नियू करेंगे हम पेज के अंदर और चाहटेंगे जो कि शकले मेरे नजर में काफी अरसी से यह आम कर रहा हूं तो मुझे पता है कौन से बागिन क्या क्या गाम करता है कि सीथा बस्सक्त है तो मैं directly जाता हूँ forminator एक plugin है जिसके जरीए आप किसी भी तरह के forms developer design कर सकते हैं let's suppose यह plugin है इसको मैं simple install करूंगा install करने के बाद आप इसको activate करेंगे तो जैसे मैंने install और activate किया यहां पर देखें इस forminator का complete section आ चुका है कोई यहां पर आपको नजर आ जाएंगे तो मैं अब इसके अंदर जाता हूँ और मुझे एक form बनाना है तो मैं से directly forms पर जाता हूँ पर जाने के बाद मुझे create form करने और मुझे एक जो है registration form design करने है तो मैं चले registration यह pre-made template से इनको यूज कर सकते हैं मैं blank form लेता हूँ इस पर मैं select करता हूँ यहां पर मैं इसका नाम लिख देता हूँ registration करने के बाद मैंने इसको create कर दिया और मेरे पास मजीद interface नजर आ गया कि मुझे कौन कौन सी आप मैंने यहां पर fields select करनी है मैं नाम की field select कर लूँगा राइट तो मैंने यहां पर मुझे नाम पूछना है यहां पर मैं लिख सबता हूँ है और फिर मैं core field add कर सकता हूँ कहता हूँ email put करेगा बंदा अपना राइट ठेक है अब मैं इसको मजीद phone number तब जो जो भी options है जो जो भी options में या जो जो भी information में collect करना चाहरा हूँ उस तरह कि मैं सारी field यह उस तरह कि मैं अपना design अपना form को design कर लूँगा let's suppose मैं आप address लेता हूँ उस बन लेगा और मैं चाहता हूँ कि जस्ट वह address city और country बस यह तीन चीज़े mention करें और क्या करें उसके इलावे यहां पर देखें हैं अपनी picture भी upload कर सके वो तो मैं यहां पर और option लगा देता हूँ कि upload your picture तो यह जो data है वो मैं collect करना चाहरा हूँ तो मैंने इसको जैसे ही setup कर लिया मेरी requirement आप चाहें तो यहां से जो option आपको चाहें उस तरह का option आप यहां से use कर सकते हैं बहुत सारे options यहां पर मौजूद है आपको चाहें text area, radio buttons को भी चले हैं Use कर के दिखादेता हूँ आपका। है यहां पर देखे मैं इसको option देता हूँ gender और यहां पर option कर्देता हूँ male और यह पर option कर सकते हूँ और तो मैं इसको publish कर दूँगा यहां से जैसे में इसको यहां से publish करूँगा तो मुझे एक shortcode देदेगा इस shortcode को मैं जहां पे भी copy करूँगा वहां पे वह form शो हो जाएगा अब क्योंकि हमने एक पेज बनाया और उस पेज के उपर यह form यह shortcode मैं शो करवाँगा और उस पेज के उपर form हमें शो हो जाएगा तो अगर मान के चली हलती से आप से cut हो जाता है तो दुबारे से आप यह कहां से हासल करेंगे वापिस मैं चला जाओंगा चला जो से और तो से दिशिखक ईंदर है और देखिए में रिकेर पास रिजिस्ट्रेशन को फॉपर मौजूद है यहँ अदिक करूंगा और और यहां पर फ להיות की उपर और यहां पे हमारे पास पो registration का form था उसको मैं, page था, उसको मैं edit करूँगा edit करने के बाद, यहां पे directly बो मैं code paste करूंगा, ओके, तो यहां पे देखिए, वो code आगिया, और इसको मैं update कर दोगा, अब इसको मैं मजीद, इस page को मैं show करवा देता हूं menu के अंदर, right, टो यहाँ पे मेन जोकर नवी घुए तो इहां पर मेनु है इंदर आ गया और यहां मर पासर रिजिस्ट्रेशन है इसको मेना मैंनि मेर्जो करवा दिया अपटेट अब जो भी बन्दा हमारी वेबसाइट पर आएगा उसको यहां पर यह option आएगा registration का वो इस पर क्लिक करेगा क्लिक करने के बाद उसके सामने वो फॉर्म आ जाएगा जिसको फिल करेगा अभी के लिए कि मैं यहां पर जस्ट पेसिक सा फिल कर देता हूं उसके बाद यहां पर मैं पिचर अप्लोड कर देता हूं लेट से पिचर अप्लोड कर दी मैंने और यहां पर मैं मैं select कर लेता हूं mail और यहां पर send message अब यहां पर submit का option होना चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं इसको edit मजीद करके और यहां पर देखें appearance और behavior यह सारे options है मैं appearance में जाता हूं और sorry fields में ही जाने के बाद मैं नीचे की तरफ आता हूं और यहां पर edit करता हूं और यहां पर option देखता हूं submit तो यहां पर देखें मैं इसको reload करता हूं तो यह change हो जाएगा update करना पड़ेगा मुझे इसको okay update हो चुका है again reload करता हूं तो यहां पर देखें submit हो गया अब यह color मुझे change करना है यह इनके design change करना है तो यहां पर देखें हमारे पास different options मौझूद है मतलब यह all-in-one solution किसी भी तरह के forms आप इससे बना सकते हैं मैं appearance पे जाता हूं मैं कहता हूं यह जो design है वो इस तरह से होना चाहिए अब मैंने इसको update कर दिया update करने के बाद again मैं उस page के उपर आता हूं और reload करता हूं तो इस form का design change हो जाएगा तो यहां पर देखें कितना हुज़ूरत हमारे पास यहां पर design आ गया तो मैं यहां पर अपना जो detail फिल करता हूं यहां से मैंने जो automatically तमाम countries आ गए ठीक है मैं Pakistan select करता हूं और उसके बाद में यहां पे picture upload करता हूं अपनी मान के चले कोई भी random picture यहां पे जोड़ गर देता हूं और यहां पर मैं select करता हूं और as a normal user कोई भी बंदा इसको जब submit करेगा तो यह वाले details मुझे as an admin backend पे show हो जाएगा यहां पर देखें यह receive हो चुक है अब मैं यहां पर आऊंगा submissions में जाके देखूंगा कि क्या मुझे यहां पर देखें मैं registration वाला form चूज करहूंगा कि इस form के अंदर में देखना चाहता हूं कि कितनी एंट्री में इसको select करूंगा देखूंगा और यहां में देखें complete data हमारे पास आचुक है image ले देखें यह image upload की थी तो इस तरह से मैंने आपको एक basic सा plugin को set up करके दिखाया और थोड़ा से एक idea देनी की कुशिश की है किस तरह से आप plugins को use करोगे इस तरह से complete documentation भी available होती है यहां पर देखें जैसे यह plugin मुझे install करना है तो इसकी more detail के अंदर में जाओंगा तो यहां पर इसका complete documentation available है कि किस तरह से install करेंगे हम इसको right और यहां पर देखें इसका complete जो है वो details मौझूद है आप यहां से complete सारी चीज़ें इसके description से पता कर सकते हैं कि यह plugin क्या-क्या performances देगा क्या-क्या perform करने के कबिल है तो आई होप आपको समझ आ गई होगी plugins क्या होते हैं किस तरह से use किया जाते हैं और क्या-क्या इनके फाइदे होते हैं तो हमारा जो 95% जो काम होगा वो theme और plugins के उपर ही होगा क्योंकि जितनी भी websites design होंगी इन ही को use करते होंग यह बह मजीद आगे समझ आते जाएगी मिलते हैं चला नेक्स वीडियो के अंदर नेक्स टॉपिक के साथ टिलन कीप लेर्निंग कीप एक्स्पोरिंग कोई भी question है किसी के समकी confusion है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं मैं आपको definitely reply करूँगा